हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे OPPO F19s के बारे में और आज हम बात करेंगे डेवलपर ऑप्शंस के बारे में। देखिए, जब भी कोई नया डिवाइस आप लोग परचेस करते हैं तो काफ़ी सारे लोगों का ये डाउट रहता है कि भाई हमने तो नया फ़ोन परचेस कर लिया बट इसमें डेवलपर ऑप्शंस शो नहीं कर रहा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि जो डेवलपर ऑप्शंस रहता है इसको हमें और मैनुअल तरीके से इनेबल करना पड़ता है, जो कि मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले आप लोग को सेटिंग्स ओपन करना है। उसके बाद आप लोग को यहाँ पे जो ऑप्शन मिलता है एडिशनल सेटिंग्स का, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जैसे कि आप लोग हमारे फ़ोन पे देख पा रहे हैं, डेवलपर ऑप्शंस यहाँ पे शो कर रहा है। ओके, सो अगर आप लोग के फ़ोन में यहाँ पे डेवलपर ऑप्शंस शो नहीं कर रहा है तो आप लोग को अपने फ़ोन के एकदम बॉटम में ऑप्शन मिलता है अबाउट फ़ोन का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप लोग को जाना है यहाँ पे वर्जन पे, इस पर हमने क्लिक कर दिया। बिल्ड नंबर पे लगभग हम छः से सात बार टाइप करेंगे। टाइप करने के बाद हमारे फ़ोन में और यहाँ पे शो करेगा डेवलपर ऑप्शंस इनेबल होने का, लॉक स्क्रीन का पासवर्ड भी आप लोग डाल लेना है वहाँ पे। तो यहाँ पे जैसे क्लिक करेंगे आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि ये आ चुका है हमारे फ़ोन में डेवलपर ऑप्शंस। ओके, तो ये तरीका है कि आप लोग इस टाइप से OPPO F19s में डेवलपर ऑप्शंस को इनेबल कर पाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.